जाहिन आपका अपना यूट्यूब चैनल में स्वागत है आज फिर एक नए वीडियो के साथ हमें स्टाट करेंगी इसमें हमारा जो टॉपिक रहेगा तो यह टॉपिक रहेगा कि दरोगा के कंपेयर में इस्टेशन मास्टर को कितना ज्यादा बेनुफिट मिलता है यह कम मि भी हो गया है तो दोनों में से कौन बढ़िया है किसमें हम जॉप ले अगर आपको हमारे जगह पर आप रहते तो क्या डिसीजन लेते तो बहुत सारा निचोड़का आज हम स्वालूशन निकाले है एक चली हमारा एक बड़े भाई हैं दरोगा उनसे मैं बात किया पूरा टूजेट तो उन्होंने बताया कि नहीं हमको क्या बेनिफिट मिलता है हम खुदी इस्टेशन मास्टर रहता हमें क्या बेनिफिट मिलता है तो दोनों आदमें का मिलके कंपेर किये कंपेर करने के बाद आज पता चला सॉलूशन तो आए वीडियो के लेट किये हुए भी सेटर्ट करते हैं पहला सीजह हम बात करेंगे कि पे घ्रेड पर थिके तरोगा जुँ होता है ना पे घ्रेड उसको थीम इसे घ्रके मिलता है और इस टेशन मास्टर ग्रॉच्टर चार्बसिक हो कहिशाईगा दो परोगा जो होता है वह स्टेट गोर्मेंट के एकॉर्डिंग आता है वह ग्रूप B के पोस्ट पे आता है ठीके दोनों नॉन गजेश्टेट ऑफिसर है न हम गजेश्टेट ऑफिसर है ठीके और पेमेंट की बात किया जाए तो जीसे हम लोग का ट्रेनिंग पिरियड में 48,000 सम्थिंग इस्टाट था 48,000 कुछ रुपया से इस्टाट था उन लोग का भी ट्रेनिंग पिरियड में जो पेमेंट था न तो 45-46,000 रुपय से ट्रेनिंग पिरियड में उन लोग का स्टाटिंग था अभी जो परजेन टाइम की बात गया है उनकी सालवर डूटी करते हु काड़ पीट के उनका भी 22-5,000 रुपया आ जाता है मेरा भी 22-5,000 रुपया तो सेलरी में अभी तक तो कोई फरक नहीं पड़ा ठीके अब इसमें क्या-क्या एलाउंस है सेलरी में भी सेम है ठीके ऐसा कुछ नहीं है ज्यादा करा डिफरेंट नहीं पड़ेगा क्याश ही होता है कि स्टेशन मास्टर जब नाइट ड्यूटी करता है तो एक नाइट का जो होता है उसका सम्थिंग साड़े 300-400 रुपया तक बन जाता है एक नाइट में जिसे रात को 10 बज़ से लेकर सुबा 6 बज़ तक काउंट कियाता है नाइट ड्यूटी में तो जिस नाइट अलाउंस नहीं मिलेगा जिसे टीये होता है तो टीये में क्या होता है कि इसे इस्टेशन मास्टर एक इस्टेशन से दूसरे इस्टेशन पर ड्यूटी करने जा रहा है सपोज देट 20 किलोमेटर दूरी पर एक दूसरा इस्टेशन है वहां पर इस्टेशन मास्टर अगर हम रूम भी ले रहे हैं तो इस टैशन से रूम तक आने जाने का हमको सफर करना पड़ेगा ना तो सफर करने के लिए वो क्या होता है कि आपको पैसे के तौरपे 23.200 रुबिया वो देता है अच्छा वर्दी का पैसा में देखिए वर्दी के पैसे के लिए इस्टेशन मास्टर को 10,000 रुपया मिलता है एक साल में वही दरोगा को 11,000 रुपया वर्दी के तौर पे एक साल में उनको मिलता है आहें रेल वेраш पास रेलवे पास वेसे मांश्टरिम नाइन सिंसालर अधर्ण। आयरो आपके कहें लिए पास इस्वर्गों में तो अधरीक दोखर उन्सी क्लिए स्ट होता है। तो आपेली धर्षेच की और श्यृतacao प्रण। हमेडिकल के लिए हमारे पास क्या होता है हम रेलवे के पास हॉस्पीटल होता है और इंडिया इंडिया व्रांच है दूसरे हॉस्पीटल से भी आप एलाज करा लेना है तो रेलवे उसका पैट कर का मगर दरोगा में क्या होता है कि railway जो मतलब medical का कोई facility नहीं देती है हर महीने में 1000 रुपिय एक्स्ट्रा आपको medical का पैसे देती है HR A, HR A 132 रुपिय संथिंग मिलता है तो station master का HR A क्या होता है कि जिसे आप XYZ तीन तरह का city होता है तो अगर आप Z city है जिसे हम लोग रहते है तो वह Z city में आता है तो Z city में क्या होता है 9% मिलता है Y city में रहिएगा तो 18% मिलेगा Y city का मतलब जिसे हमारा यहां तिरुशी रापली है division head quarter है तो उसमें 18% आपका जो भी basic 35,400 रुपिया है उसका 18% मिलेगा वहीं आप एक city में रहिएगा तो 27% मिलता है तो जो भी आपका 35,400 रुपिया या जितना भी basic रहेगा उसका 27% मिलेगा तो HR जो होता है हर जड़ा अलग अलग मिलता है फ्लेट लीजिए कैसा लीजिए नहीं लीजिए आपको डिपेंड कर रहा है पट आपको गुर्मेंट 3,000 रुपिया हर महीने का पे करेगी तो वही टोटल सेल्डी अगर बोला जाय तो काटपीट के 22,500 रुपिया इस्टेशन मास्टर का भी फिलहाल में हमारा भी बन रहा है तो कि हमारा साल पर हुआ ड्यूटी करते हुए और उनका सम्थिंग दो साल हो गया डेड या दो साल होई गया तो उनका भी 22,500 रुपिया टोटल मिलागे काटपीट के आ जाता है सुविधाय में देखा जाता है तो कुछ सुविधाय इस्टेशन मास्टर को ज्यादा मिलती है इज्जट की बात किया जा है तो इज्जट लबाइ दोनों आदमी को है इस्टेशन मास्टर भी आप बनिए गया न तो कोई भी आता है तो सलाम साराम सार्फ करता रहता है थोड़ा से एक भोकाल bukhütfen या तो दोनों पाबिक और और ग्रवकित किसा सब्सक्राइब सब्सक्राइब अफिसयल जॉब होता है एह एक दन में इस्टेशन मास्टर को 15 दिन का छुट्टी मिलते हैं और उसमें गाउं जाने के बाद कुछ प्रॉब्लम हो गया तो आप बढ़ा सकते हैं चुट्टी या उससे पहले आ सकते हैं कोई लपड़ा वाली ज्यादा बात नहीं है मगर यही दरोगा की बात किया जाए तो दरोगा का मैकसिमम बता रहे थे कि एक दन में तीन ही चार चुट्टी मिलता है उसमें भी क्या होता है कि जिसे कोई केस है आपको सौंप दिया गया है दरोगा को हर समय केस सौंपा जाता है कि आपको 30 केस दे दिया 20 केस दे दिया चुट्टी के लिए बहुत गिल्लत है दरोगा का तोड़ा से responsibility वाला job है ना और tense level job है Tension तो दोनों में है मगर उसमें जादा ही pressure है दरोगा वाला में और physically दोनों चीज़ है तो चुट्टी की बात किया जाए तो ये मैं बोल सकता हूँ कि कि मतलब दरोगा के एक दिन में दो ही तीन मिलता है साधी का साधी का जब रहता है तो इस्टेशन माश्टर को एक साथ 30 चुट्टी मिलता है वही दरोगा को 15 से 20 चुट्टी मिलता है साधी करने के लिए प्रवाइन ग्रहते सब्सक्राइब दीकाता है कि इंड़我 से सबrors four आपी हृष खुम हैं इस्प्रहाइन के सब्सक्राइब आप से favor है unix बेज सब्सक्राइब हम हमाइन पकुन भी तो हाइब खराब है या पीता जी का तभीयत खराब है या किसी का डेत हो गया तो इसली उसमें छुट्टी मिल जाता है देखे कारे की बात किया जाए तो दरोगा के लिए मेंटरली और फीजिक लिए दूनों कारे करना है तो आभी वो बोलते हैं कि जीसे हम लोग ड्यूटी करके आते हैं और फिर जैसे अभी आके वर्दी खोले दो गंटा एक गंटा हुगा अभी पानी उनी पी अभी खाना बनाने जा रहे हैं या खाना मंगा के खाने भी जा रहे हैं तब तक लिए कहीं मर्डर हो गया अब तुरंते वर्दी पेहनिये, पेस्तौर डालिये, चठ से गाड़ी पर बैठिये, तुरंते भागते बनिये कहा मडर हुआ, क्या हुआ, नहीं हुआ फिर इसके बाद mentally क्या होता है, कि mentally में होता है कि political pressure रहता है फिर आम पाबली का प्रेशर रहता है, उसमें डिसीजन लेना रहता है, क्या सही है, क्या गलत है, एक महिना में आपको केस दे दिया जाता है, कि भी इस केस तीस केस आपको सॉल्व करना रहता है, कितना केस को हर हालत में आपको सॉल्व करके निकालना ही निकालना है, इसके व च्वेसियर के मेन काम है कि LC इसको इन्फर्म करना होता है कि यह तेन आरही है इतना बज्य आपका LC gate के पास क्रॉस करेगी तो आप LC gate जो भी होता है क्रोसे इसको धिरा जेगा यह रहता है ट्रेशन को डिलिंग करना रहता है कभी ब्लॉक इंट्रॉमिंट dehलीर् हो जाते है तो इतना मेंटरली थोड़ा सा रहता है इसेम का, मगर हम तो जॉब करते हैं, तो हमको उतना नहीं लगता है, क्योंकि हमारा इस्टेशन जो बहुत छोटा मिला है, बहुत सारा इसा इस्टेशन है, जिसमें देखा जाये तो पोलते हैं कि 10 गंडा का, 8 गंडा का ड्यूडी रहता है, इसमें रोश्टन में कुरसी तो पास होका, रहे रेस्ट, देखिये इस्टेशन मास्यरों का मिनीमम दो दिन रहाये, मिला है जैसे में मिला ही मिला है, कभी 12 गंटा के रहे रहे छोटा M.E. मिनिमम दो रेश्ट मिलेगा मैक्सिमम तीन रेश्ट मिल जाता है तो हर विकली तीन रेश्ट दो रेश्ट हो ही जाता है ठीक है मगर यही ही बात किया जाई इसका दरोगा का तहर दरोगा के लिए कोई रेस्ट नहीं घृश मतलब वो बोलते हैं कि मतलब अधिया थोड़ी है कि संड़े वो क्राइम नहीं होगा मैं बोला कि भाईया आई साथड़ी है कि संड़े को रहल ही चलेगी दो ना मगर यह बात है कि उसमें भी आपना जो भी मतलब जो भी कमपणी है इस्टेट गोर्मेंट है या सेंडरल गोर्मेंट है या रिलेवे है तो वह अपना इंपलोई को तो ध्यान देगी ना भाई या कम से कम वर्दी फीचने के लिए विकली एक दिन तो छुट्टी दीजिए अभी तो वर्दी फीचेगा है दूसरी चीजिए खाना पीना बनाने के लिए अब उसमें क्या वदाने ड्यूटी को कोई फिक्स नहीं रहता है तो अभी रेष्ट की बात कर रहे है ड्यूटी छोड़िये तो रेष्ट हमारा जो होता है रेष्ट मिगनिमम दो दिन इस्ट लग जाता है त्रीपल इस्टार बनने में कम से कम साथ आठ साल लग जाता है थानेदार बनने में दो इस्टार रहता है मगर थानेदार का पोश्ट बहुत आपका मतलब experience होने पर और SP के कि इसे ऐख और्डिंग वो अपना करेगा कि नहीं थानेदार कौन पनेगा तो थानेदार में इज़्जद मिल जाता है पैसा विलु यहाता है और आराम के जिंदगी लाती है ऊन्य जोदागं रहता है तो साथ से 8 साल वी सुद्याद के बार स्पानेदार बनेगा और फिर होता है C.O , बनते बनते यह retirement ही लें देते हैं कोई कोई बन पाता है कोई कोई पूसा नहीं पाता है maximum प्रमोसान थे हमारा इस्टेसा मास्टर का होता है वह थीन साल चार साल के बाद SS गता है वह SS बनने के पाद आप उसके बाद Level 7 में चला जाएगा लेबल 7 में जाने के बाद पिर उसको ऊहता है कि TI का पोस्ट होता है फिर SHMR का पोस्ट होता है AON का पोस्ट होता है तो वह LDC के तुरूए एकजाम दे देकि वूँ अपना पर्मोसन करता रहता है ASS तक आदमी आसाणी से बन सकता है इसेस तक क्या होता हैकि डिपार्टमेंटल परमोशन आपको मीज लाता है मगर ऐसेस आपको को आँगे बढ़ना बहुत चारा परमोशन है बट happens को क्या होता है L-D-C के थरिए गजाम देज़े कंड्डेक्ट करिए और फिर आपको इसके बाद करते जाए इनलाागा परद हो jeśli सबस्क्राइब होता है, together with energy मतलब जैसे ट्रेनिंग का कीं वो एक सब्सक्राइब इसे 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 होता है हमेरे इसे हैं एक इसे होता है यह हम्रें सब्सक्राइब होता है मगर ओन ड्यॡवराब है तो आप भी in charge Labour तो आप भी in chargeाफ बना जाएंगा मगर यही दरोगा की बात कीया जाएं तो इसको इं charge बनने में कम से जय में कम 5 साल पको phaॉल उपरबारी दरोगा भुलेगा आप ये कार्डिक करता है ठीक है इतना तक तो मैं बात कर लिया अब बचता है कि duty roaster की fixing की बात होते है कि duty roaster क्या होता है कि इसमें कितना रहता है तो देखिए दरोगा कोई roaster नहीं होता है इसे वो बता रहते हैं कि हम अभी 10 बजे petrolling पर चड़ेंगे सुबेरे 5 बजे तक हमारा petrolling चलेगा 5 बजे फि कोई भी मतलब case आ जाया या कोई inspection में आ गया बड़ा officer आ गया SPSP तुरंत आपका duty लग जाएगा उसमें कोई मतलब roaster ही नहीं है कुछ नहीं है जब आपको बुलाए तब आपको duty में हर हालत में हाजिर हो जाना है इस्टेशन मास्टर का रोष्टर होता है एक 6 गंटा का रोष्टर होता है एक 8 गंटा का होता है एक 10 गंटा का होता है एक 12 गंटा का होता है ठीक है तो उसके recording सब्सक्राइब इस्टेशन वाश्टर के एकॉर्डिंग करता है कि हम इतना बज़े रोस्टर हमरा इस्टेशन जीस अभी हमारा क्या है कि 8 बाइस से हमारा रात का ड्युटी चालू होगा तुसुवरे 8 बाल तक कंप्लीट होगा अभी तक 12 गंटा चल ला है सब्सक्राइब करना है तो यही सब है डिफरेंट अगर आपको अगर हम वर्दी की सोख है और तो आप दरोगा में जा सकते हैं अगर आपको सब्सक्राइब करना है सांती दिमाग से काम करना ना किसी से लोग ना लपेट ना चांजट ना हाचाच ना मच मच तो आप इस्टेशन मास्टर के लिए बढ़िया रहेगा और हमारा बोला जाए ना तो हम तो इस्टेशन मास्टर ही इंको ज्यादा परिफेंस देगें क्यों दो महिने से इकस्टा टायम हो गया तो फिर जजञ बतात कार लगाए कि काना काट दिया जाए यह झाए वर यह फ्माहिने का सेलरी काट दिया जाए क्यों साल्व कर पाया है इतना दिन सी क्या कर र้हा ह distingu क्त्तरल हाता है शार में अगर हैं भॉर नोखरी है कि वहां नहीं तो हम बढ़िया आपने, आपनी नोकरी को बढ़िया कर रहा है, वह आला नोकरी को खराब कर रहा है, ऐसा कुछ नहीं, दोनों बढ़िया है, बस उसमें भी इज़त है, इसमें भी इज़त है, इसमें भी इज़त है, इसमें भी पाब्लिक को डिलिंग करना रहता है, पाब्ल अगर दरोगा में आपको नहीं मिलेगा फिर इसके बाद होता है कि इसके पास स्कूल है रेलवे का स्कूल अपना खुद का स्कूल है तो उसमें आप आसानी से पढ़ा सकते हैं रेलवे का अपना जीम है, जीम जाके कर सकते हैं बहुत सारे सुभिदाय दिया हुआ है रेलेवे तो मेरेको तो रेलेवे अच्छा लगता है उसके कंपेर में बट अच्छा दुनों हुए है आपको डिसिजन लेना है आपको किसम जॉब करना है हमको जितना नौलेज था मैंने बता दिया अब आप के उपर डिपेंड करता है आपका दुनों में सेलेक्शन होगया आप बहुत भी रिलेन्ट बहुत तेज इंचान है और आप अपने एकॉर्डिंग अपने वीडियो देखके अपने एकॉर्डिंग अपना डिसिजन लेजिए आज के लिए इतना ही चलते है चैहिन